Welcome to Fantasy Council, match number 30, Perth versus Sydney Thunder. आज का मैच हो सकता है आपके लिए मेगा जैकपॉट मैच। कैसे, सब कुछ बताने वाला हूं आपको वीडियो में, लेकिन उससे पहले ये जान लीजिए कि ये मैच खेला जाएगा सिडनी शो ग्राउंड पे, मतलब सिडनी का अपना होम ग्राउंड रहने वाला है। कुछ एक और चीज है जो मैं आपको बताना चाहूंगा, सिडनी और पर्थ में जब भी हेड टू हेड मुकाबले हुए हैं तो सिडनी ने भी ऐसी बाजियां मारी है कि आप पर्थ को कंप्लीटली फेवरेट नहीं समझ सकते। इस चीज का सारे लोग ध्यान रखना कि ये मैच बहुत ज्यादा मजेदार हो सकता है दो तरफा चीजों से, एक ट्रेडिंग के हिसाब से और एक फैंटेसी के हिसाब से। तो दोपहर पौने दो बजे नहीं, ये खेला जाएगा दो बज के दस मिनट पे, और इस मैच में क्या होगा वो सारी चीज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। तो चिपक के रहें, जरूर जानिए कि इस मैच में क्या होगा, लेकिन उससे पहले आप कर लें एक काम, ज्वाइन करें हमारा टेलीग्राम चैनल जिसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। साथ ही साथ मैंने कमेंट पिन किया हुआ है जिसमें मिलेगा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक। जब आप ज्वाइन हो जाएंगे तो आपको इसके फायदे क्या होंगे, देखो मैं पहले ही बता दूं, लिंक से ही ज्वाइन करना, क्योंकि Fantasy Counsel के नाम से 200 से ऊपर फेक चैनल्स बने हुए हैं जो प्राइम के नाम पे लोगों को ठगते हैं, जो आपसे मांगेंगे 3000, 5000, 16000 रुपए और बोलेंगे कि ग्रैंड लीग में आपको मिलेगी फर्स्ट रैंक, हम Fantasy Counsel की टीम से बात कर रहे हैं। तो अगर आप उसमें फंस गए तो आप होंगे जिम्मेवार, क्योंकि मैंने बता दिया है हमारा ओरिजिनल चैनल है ये Fantasy Counsel, जिसका लिंक कमेंट में भी है, डिस्क्रिप्शन में भी है। और यहां पे आपको मिलेंगे भिन्न भिन्न प्रकार के फायदे, जैसे स्मॉल लीग की टीम, पर्सनल गाइडेंस और डेली फ्री गिव अवेज जैसे इस वीडियो में रहने वाला है। अगर आप आते हैं 10 बंदों में जो होते हैं टॉप लाइक और कमेंट्स में, मतलब टॉप 10 लकी विनर्स, तो आपको मिलेगा 100 रुपए का पेटीएम कैश। उसी के साथ एक और गिव अवे, अगर आपके 5 बेस्ट कमेंट्स में नाम आ जाता है तो आपको मिलेगा 500 रुपए का पेटीएम कैश। तो गिव अवे की बौछार हुई खत्म। अब शुरू करते हैं मैच में क्या होने वाला है। Perth Scorchers, Sam Whiteman, Zak Crawley, Aaron Hardie, Josh Inglis, Laurie Evans, Cooper Connolly, Ashton Agar, Jason Behrendorff, Lance Morris, Jhye Richardson और एंड्रयू टाई। ये रहने वाली है कंप्लीट टीम Perth Scorchers की। अब इनके मेन बॉलर सब जानते हैं कि टाई, झाई, लांस, बेहरेनड्रॉफ, एगर और छठे बॉलर हो जाते हैं या तो कनोली या एरन हार्डी। और ये टीम अपना पिछला मैच हार के आई है। अभी तक इनका विजय रथ चल रहा था, विजय रथ रोका एडिलेड स्ट्राइकर्स ने, जिसमें हमने जीते थे 15 लाख रुपए। और मैंने आपको बताया था कि इस मैच में एडिलेड स्ट्राइकर का ही पलड़ा भारी रहेगा और स्ट्रेट वो मैच जीत जाएगी। वैसा ही हुआ था। पर्थ ने पहले स्टार्स को हराया, फिर होबार्ट को हराया, फिर रेनेगेड्स को हराया, फिर स्ट्राइकर्स को हराया, लेकिन अगला मैच स्ट्राइकर से हार गए थे। जैक क्रॉले जिन्होंने पहले मैच में मारे 65, उसके बाद फीके पड़ गए 1 10 8। सैम वाइटमैन पहले मैच में आए, ये जो 31 रन आप इनके स्क्रीन पे देख रहे हैं ये हबड़ा तबड़ी में आए थे। हबड़ा तबड़ी का मतलब ये है कि इनसे रन ही नहीं बन रहे थे, चुर्रियों के रन थे, मतलब एज लग के पीछे चले गए, कुछ ऐसे वैसे आ गए और अगले ही मैच में जीरो पे शॉट का शिकार हो गए। एरन हार्डी पहले मैच में 20 रन एक विकेट, दूसरे में पिचासी, फिर सत्तावन रन जीरो विकेट, चौंतीस रन पैंतीस रन, लगातार कंसिस्टेंट, बेहतरीन कंसिस्टेंट बैटिंग। जॉश इंग्लिस सत्रह, उसके बाद इन्होंने मारे चौसठ, क्योंकि यहाँ पे इनकी बैटिंग नहीं है, नौ विकेट से जीत गए थे, छब्बीस और उनतालीस। लॉरी इवांस चौबीस और एक ऐसा मैच जिसमें पिचासी रन सिर्फ सत्ता अट्ठाईस गेंदों में और पिछले मैच में उनतीस रन की पारी। कूपर कनौली जिनका पूरा टूर्नामेंट ऐसा ही जा रहा है, ना तो कुछ कर पा रहे हैं, पहले मैच में इन्हें विकेट मिल गया था और लास्ट मैच में गरीबी के तेईस रन बना दिए थे। एश्टन एगर एक विकेट यहां, उसके बाद तीनों मैच में विकेटलेस। झाई रिचर्डसन की जब मैं बात करता हूं, एक बड़े बॉलर हैं, दो जीरो एक दो जीरो, लेकिन सबसे ज्यादा इंप्रेस किसने किया है? या तो मॉरिस ने, या फिर टाई ने, या बेहरेनडॉर्फ ने। तो टाई की बात करते हैं, एक दो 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 तीन, लगातार विकेट से इनके नाम शुमार है। जेसन बेहरेनडॉर्फ तीन विकेट जीरो विकेट एक विकेट, लेकिन ये सेकंड मैच में लेके गए थे चार, तो मैं इसे सही कर देता हूं चार विकेट पे एक विकेट लिया था और पिछले मैच में इनका है जीरो विकेट। लांस मॉरिस एक दो पांच एक, ऐसा चल रहा है अभी तक इनका टूर्नामेंट। टाई को पिछले मैच में कुछ विकेट नहीं मिले, कुछ ज्यादा खास नहीं किया था, क्योंकि एडिलेड स्ट्राइकर ने इन्हें नौ विकेटों से हरा दिया था, एकमात्र विकेट जो गिरा था वो लांस मॉरिस ने लिया था। अब चेक करते हैं इनके हेड टू हेड रिकॉर्ड्स कैसा खेलते हैं सिडनी थंडर के खिलाफ। सिडनी के मैदान पे भी जानना जरूरी है कि इनके रिकॉर्ड्स क्या हैं। तीन मैच में व्हाइट मैन के बाईस रन, वेन्यू पे सिर्फ अड़तालीस रन। पिछले पांच मैच अगर आप देखेंगे एक सौ सैंतीस रन कैसे आ गए मुझे नहीं पता, लेकिन ये ज्यादा अच्छे बैट्समैन नहीं है। जैक क्रॉले ने एक मैच खेला है, उसमें मारे हैं बारह रन, पिछले पांच मैच में एक पैंसठ रन नाबाद की पारी, उसके बाद बाद में ही नहीं आ पा रहे, इनकी बैटिंग चल ही नहीं पा रही है। तो क्रॉले का ऐसा लगता है कि हो गया जो होना था, टेस्ट वाली बैटिंग है ना। अरॉन हार्डी चार मैच चौंतीस रन एक विकेट, वेन्यू पे दो मैच में ग्यारह रन। ना तो ये हेड टू हेड में चलते हैं ना ये वेन्यू पे चलते हैं। पिछले पांच मैच अगर आप देखेंगे पैंतीस चौंतीस सत्तावन पिचासी बीस रन एक विकेट। उसके बाद आते हैं जॉश इंग्लिस जिनकी सिर्फ और सिर्फ सत्रह की एवरेज है थंडर के खिलाफ, वेन्यू पे दो मैच में अट्ठारह रन। लॉरी इवांस इनके हैं तीन मैच में अट्ठानवे रन थंडर के खिलाफ, लास्ट पांच मैचेस में उनतीस पिचासी चौबीस did not bat did not bat. Connolly तेईस चौदह जीरो पांच बीस, ये है इनके रिकॉर्ड्स, और अभी वेन्यू पे और हेड टू हेड रिकॉर्ड्स इतने ज्यादा है नहीं। एश्टन एगर ने लिया आठ मैच में पांच विकेट और बल्ले से बनाए एक सौ छब्बीस रन। वेन्यू पे अगर आप देखेंगे छह मैच में अड़सठ रन और पांच विकेट भी हैं। पिछले पांच मैचेस में जीरो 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 एक एक एक, छह मैचेस में।
बेहरेनडॉर्फ लेते हैं सबसे ज्यादा विकेट्स, 10 में 14, वेन्यू पे 3 में 7, तो ये बन जाते हैं ग्रैंड लीग की प्लेयर। लास्ट पांच मैचेस में पिछले मैच में गए हैं विकेटलेस, जिसमें हमने ड्रॉप किया था। वहीं अगर आप देखेंगे Lance Morris head to head में इनका कोई विकेट नहीं है, लेकिन वेन्यू पे इनके दो विकेट जरूर हैं। लास्ट पांच मैचेस में one five two one zero. Jhye Richardson सात में नौ, वेन्यू पे दो। एंड्रयू टाई ग्यारह में पंद्रह और वेन्यू में चार में दस विकेट। तो बेहरेनडॉर्फ टाई बहुत बढ़िया कंटेंडर है आपकी ग्रैंड लीग के लिए। अब जब हम बात करते हैं सिडनी थंडर, जिनका टूर्नामेंट थोड़ा ऊपर नीचे ऊपर नीचे ही रहा है, Cameron Bancroft, Alex Hales, Cadmore जिनका बल्ला नहीं चला है, शांत है, Alex Ross, same for Ross, Davis ऐसे ही खेल रहे हैं, डैनियल सैम्स ने दो तीन मैच ग्रैंड लीग के कप्तान बनके काफी अच्छा काम किया है, नेथन मैकेंड्रू चल नहीं पा रहे हैं, क्रिस ग्रीन, तनवीर सांग, गुरिंदर संधू और लियाम हैचर। टीम स्ट्रांग है लेकिन परफॉर्म नहीं कर पा रही है। तो देखते हैं कैसा रहा है इनका बिग बैश का टूर्नामेंट। एकमात्र मैच जो ये जीते थे वो मेलबर्न स्टार से जीते थे, चेस करते हुए पांच विकेटों से। लेकिन उससे पहले आप देखें अगर ब्रिस्बेन, एडिलेड, ब्रिस्बेन सिक्सर से इनका नो रिजल्ट रहा, होबार्ट हरिकेन सबसे ये हारे हैं। कंसिस्टेंसी में अगर बात करूं तो बैनक्रॉफ्ट पच्चीस, चौहत्तर, तीस, छियालीस, छह, इक्कीस अच्छा चला है। एलेक्स हेल्स जीरो, अठारह, चालीस, अट्ठाईस, छब्बीस, तीन। फिर आते हैं कैडमोरे चार, जीरो। इसमें मैं कहूंगा ये अनफॉर्चुनेट थे क्योंकि ये रन आउट हो गए थे बिना गेंद खेले। ओलिवियर डेविस पैंतीस, बत्तीस, तेईस, तेईस, पंद्रह, बीस। तो वही है कि एक सेम पॉइंट सिस्टम बना लिया इन्होंने कि मैं पच्चीस पॉइंट से ज्यादा नहीं दे पाता सर। रॉस दो, छियालीस, सत्रह, उन्नीस, चवालीस, चौदह। फिर आते हैं डैनियल सैम्स ग्यारह रन, जीरो विकेट, एक रन, एक विकेट, बाईस रन, चार विकेट, यहाँ जीएल के कप्तान, एक रन, पांच विकेट, यहाँ भी जीएल के कप्तान, तीस रन और पच्चीस रन, एक विकेट ड्रीम टीम के पार्ट। नेथन मैकेंड्रू बल्ले से इन्होंने ज्यादा पॉइंट दिए, तेरह रन, बाईस रन, तेरह रन, दो रन, एक रन और यहाँ पे कंप्लीट विकेटलेस। पिछले मैच में इन्हें गिर पड़ के एक विकेट मिली गया। ग्रीन पहले मैच में तीस रन, एक विकेट, दूसरे में कुछ नहीं, तीसरे में एक विकेट, चौथे में एक विकेट, पांचवें में एक विकेट और पिछले मैच में तैंतीस रन की बल्ले से तो पारी खेली दी थी। गुरिंदर संधू एक विकेट यहां, जीरो और जीरो होबार्ट के खिलाफ। लियाम हैचर की अगर हम बात करें तो विकेटलेस पिछले मैच में और जितना भी इन्होंने खेला कुछ खास किया नहीं है। तनवीर सांगा ये अच्छा कर रहा है, तीन एक जीरो एक एक, लगातार विकेट्स तो ले ही रहा है तनवीर सांगा। अब देखते हैं इनके हेड टू हेड रिकॉर्ड्स और पिच के स्टैट्स। ये पहले Perth Scorchers के लिए ही खेलते थे बैनक्रॉफ्ट, तो अपनी पुरानी फ्रेंचाइजी के अगेंस्ट ये खेलने वाले वेन्यू पे इनकी छिहत्तर की एवरेज है, तीन सौ सात रन सिर्फ सात मैचेस में। और लास्ट पांच मैचेस अगर देखें इक्कीस छह छियालीस तीस चौहत्तर, बुरे नहीं है। एलेक्स हेल्स छब्बीस की एवरेज से मारते हैं पर्थ वालों को, दो सौ अड़तीस रन है, वेन्यू पे है इनके सत्ताईस की एवरेज और दो सौ चौरानवे रन, दो सौ उनचास रन। लास्ट पांच मैचेस में तीन छब्बीस अट्ठाईस चालीस अठारह, बुरे नहीं है ओपनिंग के हिसाब से।
कैडमोरे जीरो चार तेरह छत्तीस तरतालीस। आज मुझे लगता है कैडमोरे के बल्ले से बढ़िया रन आने चाहिए। इकतालीस की एवरेज रखते हैं ओलिवियर डेविस, एक सौ पैंसठ रन है, वेन्यू पे सोलह की एवरेज है। लास्ट पांच मैचेस अगर आप देखें बीस पंद्रह तेईस तेईस बत्तीस। एलेक्स रॉस अट्ठारह की एवरेज रखते हैं, लेकिन वेन्यू पे आते ही इकतीस की हो जाती है इनकी एवरेज। दो सौ अस्सी रन है इस पर्टिकुलर वेन्यू पे। पिछले पांच मैच हम डिस्कस कर चुके हैं। डैनियल सैम्स के दस मैच में छह विकेट, लेकिन वेन्यू पे है बीस में इकतीस और एक सौ तिरपन रन। ग्रैंड लीग के कप्तान उपकप्तान सबसे बेस्ट ऑप्शन। क्रिस ग्रीन, इन्होंने मैचेस तो बहुत खेले हैं ग्यारह, लेकिन विकेट लिए हैं सिर्फ नौ। बल्ले से भी प्रदर्शन बेकार है, चौवन रन, लेकिन वेन्यू पे जब ये आते हैं तो और खराब हो जाते हैं। सत्ताईस में एक सौ पांच रन और सिर्फ और सिर्फ बीस विकेट इनके नाम हुए। पिछले पांच मैच में इन्होंने लिए सिर्फ और सिर्फ तीन विकेट, बल्ले से जुझारू पारियां खेली हैं। सात में दस है नेथन मैकेंड्रू के, वेन्यू पे है इनके पांच विकेट, और वहीं अगर आप पिछले पांच मैचेस देखेंगे तो one zero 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 zero. Gurinder Sandhu के नौ मैच में है नौ विकेट, वेन्यू पे है बीस मैच में पंद्रह विकेट। अगर गुरिंदर संधू की मैं बात करता हूं तो ठीक है, इसके रिकॉर्ड्स एवरेज ही हैं। तनवीर सांगा के तीन मैच में हेड टू हेड में एक, वेन्यू पे तीन मैच में दो। अगर लास्ट पांच मैचेस देखोगे तो एक विकेट did not bat, एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट। फिर हम आते हैं लियाम हैचर की तरफ, एक मैच में है इनका दो विकेट, वेन्यू पे जीरो है, पिछले पांच मैच में सिर्फ और सिर्फ दो विकेट लेके आए हैं। अब करते हैं बात सिडनी शो ग्राउंड की, जहां पे बारिश का बोलबाला ज्यादा रहता है। एवरेज स्कोर यहाँ पे डेढ़ सौ के करीब बन ही जाता है जैसे तैसे। और अगर आप देखेंगे यहाँ पे इसके स्टैट्स क्या है, साठ मैचेस हुए हैं, तीस डिफेंड हुए हैं, तीस चेज हुए। ये चीज मेन मान के रखो, इन्हें जाने दो, ये चीज सोचो अभी कि बराबर एडवांटेज है, चाहे टॉस जीत के फील्डिंग लो चाहे टॉस जीत के बैटिंग लो। रिसेंटली यहाँ पे मैच हुआ था थंडर और सिडनी सिक्सर्स का, जो बारिश में धुल गया था। पूरे मैच में मिला के आठ विकेट गिरे थे, फर्स्ट इनिंग में एक सौ इक्यावन बने थे। हालांकि सिक्सर बढ़िया तरीके से चेज कर रही थी, जीत जाती, बट वो मैच हुआ नहीं। पेसर्स लेके गए थे सात, स्पिनर लेके गए थे सिर्फ और सिर्फ एक विकेट। फिर यहाँ पे मैच होता है ब्रिस्बेन हीट और थंडर का। हीट बनाती है दो सौ तीन रन, सिडनी थंडर होती है बावन रन सिर्फ एक विकेट पे। और यहां भी बारिश से ही, डीएलएस से ही डिसीजन आता है। पेसर्स लेके जाते हैं पांच विकेट और स्पिनर को मिलता है यहां पे सिर्फ और सिर्फ इकलौता विकेट। फिर यहां पे थंडर बनाती है एक सौ ग्यारह, पर्थ इसको चेज कर जाती है और पेसर्स लेके जाते हैं दस विकेट, स्पिनर को मिलता है एक। क्लियर हो गई एक सिचुएशन कि यहाँ पे स्पिनर्स को विकेट नहीं मिलते हैं। अब आगे चलते हैं, जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, इतनी देर से मैं आपको इतनी बढ़िया बढ़िया चीजें बता रहा हूं और आपसे दरख्वास्त करता हूं कि जरूर करें सब्सक्राइब, बेल आइकन को करें प्रेस, क्योंकि आप लोगों के लिए मैं बहुत मेहनत करता हूं। मैं चाहता हूं आपसे भी मेरे को पूरा प्यार और सपोर्ट मिले। लाइक और कमेंट बहुत सारे करना। अब चलते हैं आगे की तरफ। लाइक जरूर कर देना और सब्सक्राइब भी कर ही लेना।
की प्लेयर्स में आता है लांस मॉरिस का नाम, क्योंकि जब भी सिडनी थंडर का मिडल ऑर्डर बैटिंग करने आ रहा है तो कोलैप्स खा रहा है, उस केस में लांस मॉरिस बहुत अच्छा करके जा सकता है इस वाले मैच में। फिर हम आते हैं आगे की तरफ, जहां पे आते हैं झाय रिचर्डसन। झाय रिचर्डसन अगर पर्थ पहले बॉलिंग करे तो भाई उस केस में ड्रॉप करने की आप सोचना भी मत, बिल्कुल सच बता रहा हूं, बिल्कुल सेकंड थॉट भी मत देना, और झाय रिचर्डसन को अपनी टीम में रख लेना। And same for Jason Behrendorff, इसके रिकॉर्ड देखो, दस में चौदह, वेन्यू पे तीन में सात, करोगे ड्रॉप? नहीं ना। बैनक्रॉफ्ट हेल्स को बहुत ज्यादा खतरा है इससे, और मेरे को देखना है बैनक्रॉफ्ट आज कैसा खेलेगा। ग्रैंड लीग में क्यों दे रहा हूं, एक्स Perth Scorchers प्लेयर है, जब भी आमने सामने होते हैं ना ऐसे लौंडे, ये कुछ अच्छा ही करके जाते हैं, मरने मिटने को आ जाते हैं, दिखाने को आ जाते हैं कि भाई देखो तुमने मुझे जाने दिया तो ठुकरा के मेरा प्यार, तू मेरा इंतकाम देखेगी। डैनी डैनियल्स, डैनियल सैम्स का नाम आप सब जानते होंगे, और इनके रिकॉर्ड्स हेड टू हेड में ज्यादा अच्छे नहीं है, लेकिन वेन्यू पे आते ही इनको कोई माता आ जाती है। बीस मैच, एक सौ तिरपन रन, इकतीस विकेट, तो ग्रैंड लीग के लिए सबसे बेहतरीन कंटेंडर। अब आप बहुत ध्यान से सुनना जो मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे सेफ कैप्टन ऑप्शन है डैनियल्स, ठीक है, ये सबसे सेफ है, लेकिन अगर रिस्क लेना चाहते हो जाहिर रिचर्डसन अगर पर्थ पहले बॉलिंग करे तो सी जरूर ट्राई करना। सी टाई को भी जब भी ट्राई करना जब फर्स्ट बैटिंग करे, क्योंकि यहाँ पे रेन इफेक्टेड मैच होते हैं, बारिश यहाँ पे बड़ा प्रभाव डालती है, तो चार ओवर का स्पेल यही लोग कराएंगे दोनों, और बॉलर का वही फायदा आ जाता है। वीसी में बैनक्रॉफ्ट को जरूर ट्राई कर सकते हैं। हार्डी को मैं कहूंगा कि मत करना, क्योंकि मुझे नहीं लगता हार्डी ऑनेस्टली ग्रैंड लीग में वीसी निकलने वाले, और हो सकता है हार्डी आज जल्दी भी आउट हो जाए। ये पिच का बिहेवियर थोड़ा अलग है, रुतबा अलग है। और बैरेनड्रॉफ को तो वीसी आप सेकंड इनिंग्स में भी ट्राई कर सकते हो। क्यों? क्योंकि ये बंदा जो है ना, यह फ्रंट विकेट निकाल सकता है इस वेन्यू पे। अब आप मजे की चीज सुनोगे, पर्थ जैसी स्ट्रॉन्ग टीम के खिलाफ नौ आठ से सिडनी थंडर कर रही है लीड। अब ये जो टीम है और ये जो टीम है, इसमें दो तरीके के प्लेयर्स हैं, नाम बड़े दर्शन छोटे, जैसे जैक क्रॉली आ जाता है, कनौली आ जाता है, और यहाँ पे व्हाइट मैन आ जाता है, और हो भी सकता है एस्किनाजी को ये ले आए, हाई चांसेस हैं क्योंकि व्हाइट मैन के बस की बैटिंग नहीं है। लेकिन एरोन हार्डी और इंग्लिश इवांस, इन तीन में से जिस दिन दो फेल हो जाएंगे ना, ये टीम हाथों हाथ हार जाएगी। ये खाती है अपनी बॉलिंग अटैक की, जैसे टाई, बैरेनड्रॉफ, झाय, और अभी तो लांस मॉरिस ने भी आग लगा रखी है। तो ये कुछ ऐसे प्लेयर है जो बहुत फायदा दे रहे हैं। अब एक और चीज नोटिस करना, सामने वाली टीम में सारे राइटी हैं, सबके सब राइटी हैं। एश्टन एगर एक बड़ा रोल आज के मैच में प्ले करके जा सकता है।
अब ये जो टीम है इनके अभी तक कैडमोरे, हेल्स ने अभी तक वैसा फायर नहीं किया है, Alex Ross, Oliver Davies, Daniel Sams, ये सारी अच्छी बैटिंग करते हैं, लेकिन ये अभी तक उस तरीके से चल नहीं पा रहे, तो उस चीज का ध्यान रखना। मुझे लगता है सिडनी थंडर इस मैच में अच्छा कर सकती है, तो ट्रेड करो तो थंडर को जिताने के बाद एग्जिट ली जा सकती है, बहुत आराम से मिल जाएगी, थंडर फेवरेट तो आनी चाहिए। अब बनाते हैं स्मॉल लीग की टीम, सिडनी वर्सेस पर्थ का मैच रहने वाला है, MyMaster11 ऐप रहने वाला है। यहाँ पे अगर आप नहीं खेलते तो अपना नुकसान करवा रहे हो, यहाँ खेलना चालू करो, पेलना चालू करो, डाउनलोड करें MyMaster11, Link आपको कमेंट में मिलेगा, लिंक आपको टेलीग्राम चैनल पे भी मिलेगा और लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिलने वाला है, तो डाउनलोड करें और यहाँ पे खेलना चालू करें। कीपर सॉर्टेड, इंग्लिश बैंक्रॉफ्ट को हमने ले लिया। बैटिंग में हम सिर्फ और सिर्फ ले रहे हैं अभी हेल्स को ले लेते हैं। ऑलराउंडर में मैं जब जाता हूं तो डैनियल सैम्स को रख रहा हूं, हार्डी को रख रहा हूं, एगर को भी मैं रख सकता हूं। बॉलिंग ऑप्शन में आप रख सकते हैं Jason Behrendorff, Jhye Richardson, Andrew Tye. McAndrew पे रिस्क लेना चाहते हो तो ले सकते हो, वरना लांस मॉरिस भी अच्छा ऑप्शन है। तो सात तीन दस हो गए, अब एक बंदे की जगह बचती है, वो आप ले सकते हैं ग्रीन या फिर एक एक्स्ट्रा बैट्समैन ले सकते हैं। चलो ग्रीन के साथ चले जाते हैं क्योंकि एक्स्ट्रा बैट्समैन तो हमें समझ नहीं आता किसको रखें। हेल्स के अलावा अगर आप किसी को रखना चाहते हैं यहाँ पे, ओलिवियर डेविस को रख सकते हैं, बाकी कोई मुझे अच्छा लग नहीं रहा है। तो अगर आप सीवीसी बनाने की सोच रहे हैं यहाँ पे तो आप डैनियल सैम्स के साथ जाइए एज your captain, यही सबसे सेफ ऑप्शन है स्मॉल लीग में, इनसे सेफ कोई नहीं है। और वीसी की अगर मैं बात करता हूं, आपके अपोनेंट हार्डी को बना के आएंगे, हेल्स को बना के आएंगे, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूं अगर पर्थ पहले बॉलिंग करें या तो झाई या टाई, इन दो में से किसी एक को वीसी आप बना सकते हैं। बाकी अगर मेरी टीम में कोई चेंज हुआ वो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे बता ही दूंगा, और फिर हम मिलेंगे सीधा टॉस के बाद, और टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना।